टेटर्ज और नोटिफिकेशन्स के थूप रिमूव करने की कोशिश की थी वो हाई कोटने वाश कर खतम कर दिया है आई जी खौयजा साहब अब पर्मिनेंटली बहा लोगा है तो हकूमत की मर्जी होती है जिसको भी रखे और मेरे खाल है गौवर्मेंट सापस में डिसाइड करें यह पुलीस को पेसाख्यों पे लाया कौन देखें अभी आई जी साहब चुटी पे गए हैं चुटी पे गए हुनने खुद दर्खास दिये चुटी की वाश की वजाते हैं देता फुरों के बीस ग्रेट के आफिसर स्ट्या करते फुरें इसी भी अफसर को बदलना प्रोगेटर में सुभाई हुकूमत का उसका एक तरीके कार होगा जब भी एक फॉर्मल मेकेनिजम के ताइद और होगा तो मैं एक मिनुट नहीं हुआ 21 ग्रेट की प्रमोशन तो प्राइम मिनिस्टर करता है तो उन्होंने उस कादर समझाओगा तो उसी में से कोई होगा कोई 17 ग्रेट वाला आईजी नहीं लएगा आईजी जो है मेरे ही सब बाडिनर होम सेक्रेटरी के अंडर में आता है असलाम अलेकुम नाज़ीन कुशामदीद कियते हैं प्रोग्राम हम सब में मैं हुमार उखवाद कुरेशी नाज़ीन सिंध हकूमत का A.D. خواجा यानि के A.J. सिंध को अबरत का निशान बनाने का सियासी खेल फ्लॉप हो गया जिससे सिंध हकूमत को ना सिर्फ सियासी बलके इंतजामी बड़ा धचका लगा है A.D. خواجा के वो तमाम अक्दमाद जिनको सिंध हकूमत अपने खिलाफ एजिंडा करार देती आई है अदालती फैसले से ये साबित हो गया है कि A.D. خواجा ने अपने आईनी और कानूनी अखियारात से तजावज नहीं किया जब के सिंध हकूमत के उन पर लगाए गए तमाम इल्जामाद और उनकी कारकरदगी पर उठाए गए तमाम ताफुजात सियासी नौयत के थे इस फैसले ने इस ici की भी ताइद करदी है कि सिंध पुलीस सिस्यासी दबाओ के Valley कर रही है उसके पास इकतियारा थ तो मौझूद है लेकिन उने इस IF तमाल कोई और कर रहा है आज के फैसले ने जहां संद पोलीस के मुरैल को बुलंद किया वहीं ये भी बावर करा दिया है कि अब कोई भी काम जात्ती पसंद ना पसंद नहीं बलके मैरिट पर किया जाएगा नाजिन रवा बरस 30 माई को एडी खाजा को आईजे संद के ओदे से हचाने के खलाब दरफ़ास दायर कि गई अदालत ने अपने हुकम नामे में आज आईजे संद को ओदे से हचाने का नोटिफिकेशन मौतल करते हुए हुकम दिया है कि सुबाई हुकूमत बगएर किसी जवाज के आईजे संद को ओदे से नहीं हचा सकती संद पुलीस की कमांट आईजे संद के पास है अदालत ने अपने फैसले में करार दिया कि एडी खौजा अपने ओदे पर काम करते रहेंगे और अगर कोई अफसर उनके इलावा किसी और फर्द या इदारे का हुक माने तो उन्हें कारवाई का मुकमल अख्तियार है संद हाई कोट ने 31 मार्च और 1 अपरेल को संद हुकूमत की जानब से पुलीस अफसरान की तकररी औ तबादलों के जारी करदा दो नोटिफिकेशन्स भी कल अदम करार देते हुए कहा कि आई जी को ओदे से हटाने के लिए कानूनी तरीकार को फौलो नहीं किया गया संद हाई कोट ने एडी कोज़ा के अख्तियारात बहाल करते हुए फैसले में करार दिया कि PSP अफसरान समेथ हर सता की तकररी औ तबादले का अख्तियार IG के पास है अधालत का ये भी कहना था कि संद बिजनस रूल्स 1986 में IG संद की मुद्टे मुलाजमत का तरीकार मौजूद है अगर उनको हटाना जरूरी है तो वो वजुहात बताना इंतहाई जरूरी है नाजरीं अधालती फैसले से जाएडी कोज़ा को रिलिफ मिला है वहीं अपने तमाम उनके जो मौतल किये हुए अक्तियारात थे वो भी उने वापस मिल गए है जिसकी शिकायत उन्हें वजीरियाला संद को खत लिक करना पड़ी लेकिन दूसरी जाने संद हुकूमत बजाए अदालती हुक्म मानने के अभी भी अपने फैसले पर डटी हुई है हुकूमत की जानिब से अडवके जनरल जमील घुमरों ने अदालती फैसले पर ताफ़जात का इज़ार करते हुए सुप्रीम कोट जाने का इंदिया दे दिया है नाजरें सुरते हाल बलकूल वाज़ है कि संद हुकूमत किसी सूरत एडी खौजा को आईजी की कुर्सी पर बैठा नहीं देख सकती इसलिए उसे चाहिए सुप्रीम कोट का रुख ही क्यों ना करना पड़े संद हुकूमत और अलादीनों खौजा में तालुकात उस वक्त सर्द मौरी का शिकार हुए नाजरीन जब महक्मा पुलीस में नई भर्तियों का ऐलान किया गया तो एडी खौजा ने मेरिट को यपनी बनाने के लिए कमेटी कायम की थी जिसमें फौज की कोर फाइव और सिटिजन्स पुलीस लाइन लियर्जान कमेटी सीपी लसी के नमाइन दे भी शामिल थे एडी खौजा ने फौज से दर्खास की थी कि नए भर्ती होने वाले दस हजार कॉंस्टेबल्स की ट्रेनिंग वो अपनी निगरानी में करवाई एडी खौजा के इस इकदाम ने सिंध हुकूमत के अरकान खास कर साबक सदर जर्दारी की बेहन फर्यालतारपुर सहवा को भी नारास कर दिया जो उन भर्तियों में अपना हिस्सा चाहती थी ताकि आएंदा आम इंतखाबाद से कबल वोटस को खुश किया जा सके इसके इलावा अजर्दारी सहाब के दस्ते रास समझे जाने वाले अनवर मजीद के बेटे के घर से गहर लाइसंस याफ़ता असलिहा मिलने से एडी खौजा ने वीडियो सुबूट जब वजिर आला को वटसाप किये तो वहां से हुकम आया कि अनवर मजीद के बेटे पर इंगर के बाहर से मिला है मकसूस मतालबात को मानने से इंकार के बाइस एडी खौजा सिंद्दकी हुकमरान जमात की हमायत खोते चले गए एडी खौजा को अकेला करने के लिए सिंद्ध हकूमत ने पांच आईजीज के तकरर और तबादले भी किये एडी जीज के और ने की घरकारूई सप्लाई में मलवस हैं। करदा काई मकाम आईजी मुश्ताक महर का तकरर करने पर मजबूर हो गई। सिंद्ध हकूमत को सिर्फ पोलीस के सरबरा से खत्रा नहीं नैप से भी ताफुजात हैं। वो या हर उस फर्द और इदारे से ठन चुकी है जो शफाफियत और अपने अख्तियारात की बंदर बांच पसंद नहीं करता। इसकी क्या वजूहात हैं इसी पर आज बात करेंगे। कोट का पबलिक में तो इसको बड़ी पजीराई मिल रही है लेकिन सिंध हकूमत इसके खलाफ अभी भी जो है वो मुतमे नजनियारे ने सुप्रीम कोट जाने का इस हवाले से ऐलान भी कर दिया है। आज का फैसला क्या ये बात साबित करता है कि सिंध हकूमत में जो है जो जो इल्जामात आयद करें थी एड़ी खाज़ा साब के थे। के थे? नहीं देखें मारूख आईदी खाजा एक ऐसा क्यारेक्टर बनके सामने आया है पुलीस आफिसर बहुत बड़ा जमूत था और ये हमेशें कहा जाता रहा है और किसी हद तक यह हकीकत भी है कि सिंध की जो पुलीस है वो बहुत ज्यादा पुलिटिसाइज है अगर आप गुज़ाशा चार साल की परफार्मिस देखें उनकी तो सिंध तकरीबन बलोचिस्तान और सिंध एक साथ खड़े हैं पुलीस में और फिर केपी के उसका ट्रे करेंटली के वो उनकी मर्जी के मताबक काम करें और इसने सिस्टम को रिजिस्स किया है अगर्चे उन पर कुछ एलिगेशन जरूर है एडी खाजा पर और विदिन पुलीस की जो टॉप हाइरार्की है एज जनलिस जब मैं उनसे सबसे राबते में होता हूँ एक दूसरे के के कि खिलाफ क्लект करते रहते हैं ऐलिगेशन ढूंटे रहते हैं कि आप एडी खाजा को मीडिया स्पॉर्ट कर रहा है लेकिन उस पर ये लजामाएं हैं ऐन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं लेकिन एक बात तहय है कि उसने इस सिस्टम को रिजिस्ट किया है सिविलियन गामे अमान पर कंप्रोमाइज किया गया है जो आपको बता है कराची अरेंजर के कंट्रोल में है और सिंध पुलीस उसको कौपरेट कर रही है सिर्फ एक चीज तरह है कि चार बड़े ऐसे इशू थे जो एडी खाजा को इस टेज पे लाके खड़ा किया है कि एक तरफ एडी खाज पुलीस की कमान करके सिंध हकुमत के सामने खड़े हैं एक बड़ा सबसे इशू यह था आपको पता है कि सिंध में साबक सदर्जरदारी की कितनी चलती है उसी की गौर्मिन्ट है और वो जो चाहते हैं ऐसे ही होता है इतनी ज्यादा रिपोर्टेट चीजें सामने आई थी के फॉर्मर्स को किसानों को ये फोस किया गया था कि जो तालपुल फैमली की और शुगर केन का मसला है जबरदस्ती आप गना दिलवाएं ये तहरी जहां से स्टार्ट हुआ था पिर उनके कुछ इतरे अजीज थे जो उनके सारे बिजनिस को देखते थे पूरे सूबे में उन पर उन्होंने हाट डाला फिर सूबे में जो गहर कानूनी असला था बड़े लोगों के पास जो लेंडलॉर्ड हैं उनको उन्होंने कंट्रोर करने की कोशिश की अगर्चे उसको कामजाबी है उस तरीके से नहीं मिलने दी गई और मारफ एक चीज बड़ी ताय है कि ज लेकिन तायनाती तो खुद से नहीं नहीं देखें वफाक ये तो शामिल थी ना वफाक ओवराल चीजें देख रहा था इस चीज को ये कहा जा रहा था कि जब ये टसल चली लीगल बैटल और फिर साथ कैबिनेट मीटिंग में एडी खाजा का बाकैदा एजंडा रखा गय होगा आज के अदालती फैसले से देखें चुंकि एडी खाजा के मुतालिक मुख्तलिफ अफ्सनों की मुख्तलिफ राये हैं सिंद में भी तो मैं नहीं समझता कि मुराल पर इतना असर पड़ेगा एडी खाजा बजाहर इससे पहले कि जो आईजीस थे उनकी निस्पत एक बेहतर आफिसर हैं एक दिलेर आफिसर हैं उन्होंने भरती में जो शफाफियत दिखाई और दूसरे मामलाथ इससे इंकार नहीं है उनका तकरर भी सिंद्ध गौर्मिट की ही मर्जी से हुआ अब सूरते हाल यह है जो हमें जो लमाए फिक्रिया है कि जो यह लिटिगेशन का प्रासेस यूनिफार्म पर्सनल जो करते हैं और अपने राइट्स के लिए या अपने तकररी के लिए अदालतों का इस्तवाल करते हैं चाहे वो खुद करें चाहे किसी और को आगे लाके करें यह इंतहाई गल्त रवाज है अगर आज एक आईजी इस वज़ा से आप का इसके बावजूद आपकी फेडरेशन गलत कर रही है जो बदला है तारमसूर यासीन को क्या उनके तीन साल पूरे नहीं हुए थे और एक और बात मैं आपको बताता चलो कि का सब आर्टिकल है फॉंडमेंटल राइट से मितलका है इसमें लोगों को अपने बेसिक राइट के लिए अदालतों से रजू करने का या हाई कोट मेरिट वएरा करने का अख्तियार है लेकिन उसमें भी पुलिस फोज जिन्होंने लांड आडर कायम करना होता है और इस तरह के दूसरे इदारे उनको ये इजाज़त नहीं है कि वो अपने राइट के लिए इस तरीके से सेट करेंगा अग्जेक्ली अग्जेक्ली अग्री विए इस पॉइंट बफोर मुविंग ओन ये बड़ी इंपॉर्टन बात नों निकलिए तो फिर इस तरह के जो एदारे हैं उनके सरब्रहां से जब अख्तियारात की छीना जपती होती है सर कह रहे हैं अदालतों का वो और क्या प्लाटफॉर्म में हमारे पास देखें मारुख ये एडी खाजा वहद एक एग्जेंपल नहीं है इस लिटिकेशन में बहुत सारे और सीनियर आफिसर्स हैं टाप विरॉक्रिसी में आप देखें मैं आपको मिसाल देता हूं जो बैड गवनिस की आप देखें मैक प्लीस आफिसर यहां पर आपको मालूम होगा गोर्चानी साहब हैं उनको तीन साल से कोई पोस्टिंग नहीं दी जा रहे है इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर को ग्रेट 22 के लिए लोगों का भेजा गया है उसमें उसका नाम टॉप पे है लेकर दोदफार सुपरसीड कर है तो यह बेसिक लिए गलत हो रहा है ना जात्ते हो रहे हैं तो प्लाइट प्लीस प्लीटी साइज है ना मारख देखें राओ तहसीन साब जो है वो भी गए हुए तारे लुम खान साब इस वक्त कहां जाए मुझे यह बताए आपकर रहा हूं अफीसस की जोनों ने लाड प्लाइट के लिए और कि दूसरी एक और चीज़ है कि सुबे में लाड़ आडर काइम करना आइने पाकिस्तान के मतारी वेफात के जिब्मेदारी है और आई जी जो है उसने सुबाई हकूमत के अंडर रहते हुए काम करना होता है और अपनी प्रिस्क्राइब ड्यूटी जो है वो उसने अदा करनी होती है तो अगर एक आई जी रिफॉर्म्स की बात करता है और उसकी हुकूमत के साथ नहीं बनती तो फिर क्या हो देखें फिर क्या करें उसको स्पोर्ट है वफाक की आप यह गलत चीज़ तो नहीं है ना देखें सिंद्ध गॉर्मिंट के जो ह मसाल काइम की है और मैं समझता हूं कि एंदा आने वाला आई जी भी वह इसी तरहां बेहतर मसालें काइम करेगा सब्सक्राइब कोशिश की जाए कि आई जी ने सीम सिंद्ध को के जी मेरे से सारे इक्तियाराद आप लोगों ने ले लिए तो करियों और तबादले तक के इ पंजाब में सब गलत हो रहे तो पंजाब में गलत हो रहे अधर क्यों कोई बोलता है अधर क्यों कोई बोलें को इसलिए बोलेंगे कि एस्टेब्लेश्मेंट जो है वह ने कंट्रोल करती है फेडरेशन में किसी और की एकूमत है पिंजाब का अफसर नहीं बोलेगा पिंजाब का अफसर भी सब कुछ कर रहा है शायद उससे भी ज्यादा कर रहा है लेकिन उसको पता है कि उसने गरांखे दिखाई तो उसका जीना हराम कर दिया जाएगा उसके उनको सपोर्ट है इसी बैक है क्योंकि उन्होंने दो हजार के करीब रिटायर्ट फोजियों को पलीस में ले आए हैं थोड़ी उनकी परफार्मस बेते करने के लिए अगर आप दो हजार पंदरा सोला का आडिट रिपोर्ट देखें तो सबसे ज्यादा जो करॉप्शन पॉइंट आउट किय इंबेजल मेंट मिस मैनेजमेंट वो सिंद पलीस में है और अर्बी रुपए की है पॉइंट आउट किया गया है इसके इलावा मेरे क्या में एड़ी खाजा को स्पोर्ट देनी चाहिए वो यह चाह रहे थे कि तीन-चार और अपने लाइक माइंड पलीस आफिसर लेके आ स्वासा argues स्वाला मौामला आजका जो अधालती फेसले आएा है किया इस ऑड़ी फैसले से ये तासर लिया जा सकता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इतरा जता उठा रही थी एड़ी हौजा satisfied कि क्यों पर आगर मैं वह जाए अगर होता तो पहर बाहाली का वार्ठी अब आई जी शिन्र की बात कर रहे हैं जी जी एडी खुआजर साब की बेलकु al. देगिए खाजर साब की जो है हम समझते हैं इसमें हम अपील में जा रहे हैं और हम समझते हैं कि ये सुभाई खुद मुख्टारी जो के अठारमी तर्मीम की रूह के नाते से ये आएंग की रूह भी मुतसवर होगी इस के नाता से अगर सुभाई ये हकूमत को सुभाई खुद मुख्टारी के मुतसादिम हैं और अगर सुभाई अगर वफागी हकूमत ने ही एड्मिनिस्ट्रेशन चलानी हैं तो फिर आप आठारमी तर्मीम को आएंग को खतम कर दें पिर आप देदें जिसको मर्दी एक्सियार हम इसमें यकीनल सुप्रीम कोर्ट म नहीं हो सकती सचन मुदत से पहले सरकारी अफसरान की यह उसकी भी खलाव वर्जी थी ना देगें आनीता जो केस है उसका उसमें सुभाई खुद मुख्तारी कहीं भी डिसकास नहीं हुई ना यह मासला था कि सुभाई खुद मुख्तारी उसमें आएगी इसलिए कि यह ए तक आप उसको ट्रांसफर न करें वो भी कोई डायरेक्टरी है मैंडेटरी नहीं है अगर एक मुलाजम सरकारी मुलाजम जो है वो अपने फराइज मनसभी उस दौरानिये में मुलाजब अन्दाज से आईनी अन्दाज से कानूनी अन्दाज से नहीं निबाता या उसकी शिक के अकमात मानें सारे पुलीस अफसरान या सिंद हुकूमत के माने चीफ सेक्टरी के माने किसके माने और जब तक आप इस फैसले को चैलिंग नहीं करते तब तक क्या सुरत आल रहेगी अख्तियारात किसके पास है देखें अभी तो अगर तो सेल्फ एक्डिक्यूटर ये फैसला जो है वो उन्होंने रिलीव किया है डिविजन बेंच ने उसका जाएजा लिया जा रहा है और आज भी हमारी एक बहुत हाई प्रोफाइल मीटिंग शी उसमें भी ये बात आई है और हम उसे जो है यकिनन हमने अदालतों का हमेशा इस तराम किया है और हम कानूनी और आईनी डाइरेक्ट के अंदर रहते हुए हम उसको चैलेंज करेंगे हमारी नजर में यह आईनी तकादों से मौतसादम और महावरा है यह फैसला इसलिए हम इसको चैलेंज करेंगे ठीक है लतीफ को साब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए ताहिर आलम खा उसको चैलेंज भी करेंगे जो के एक्सपेक्टेट था पाकिसान पीपल्स पार्टी करेंगे लेकिन इससे यह साबित नहीं होता कि सारी सिंध हकूमत मिलकर एक पुलीस अफसर को खुड़े राइन लगाने की कोशिश कर रही है सर डियू टू वेरियस रीजन्स और जिनकी सिंध में जो हालात हैं के मतालिक मैं पहले भी बात कर चुका हूं लेकिन मैं यह समझता हूं कि अफसर को लगाएंगे वो रियक्ट करेगा एडिक फाजा साब के लिए बेहतर यह है कि वो इन हालात में चार छोड़ दें और किसी और को आने दें क्योंकि इससे क्या होगा इससे ला नाडर मुतासर होगा सुबे का जब सुबे का आईजी और गौर्मेंट के दर्मयान हम आंगी नहीं होगी तो डेफिनेटली क्राइम पर और दैशत गर्दी पर उसका फरक पड़ेगा लेकिन ऐसे तो हर वो पुलीस अफसर जो रिजिस्ट करता है अपने अग्ति इससर रियक्ट करना शुरू हो गए हैं लेकिन अब इससे अवाम मुंतासर हो रही है यह दूसरा एई जी आया था भी गिश्कोरी साब गुलाम कदर थेबो को ताइनात किया था मुश्ताक मेर साब की जगह पे और मुश्ताक मेर जो हो पॉइंटेड बाई एडी हो आजा वापस लेकिया ना पड़ा उनको बिकिस कराची कराची का लो ना रौट सराब हो आथा आपको यह मालूम है कि एडी खाजा जब आई जी बने उससे पहले चार जो एडिशन इंस्पेक्टर पलीस सीनर पलीस साब विना थे वो दुबाई गया थे और जरदाजी साब को करते हैं मेरा परसम अपीनिज यह है कि जो पाक्तान के ब्रॉक्रिसी के और सीनर प्लीस आफिसर दें रूल अफ लाग के लिए उनको स्टैंडबाग करना चाहिए और यह को बहुत अच्छे अफिसर और जिए अपको पता है आपके सीनियर आफिसर जिमान की बात कर रहा थ आपके सीनियर प्लीस आफिसर है तीन साल से उसको पुलिटिकल इमिजिसर में आपको बता रहा था अक्तर गोर्चानी वो घर बैटे है उसको प्रमोशन में भी जारी है अच्छा मुझे मुझे आप यह बता दे एक कोई ऐसा काम जो एडियो फाज़ा साब ने सिंद में ग अपराज है कि फोज को के अफिसर को भरती के बोर्ट का मेंबर क्यों बनाया गया क्या पुलिस में ऐसे बात नहीं है वो चुनके ऐसे अफसर रखते जो के नहीं है ऐसे सिंद में आफिसर पांच एई जी वो लाए ते अपनी मर्जी के जिनको तो रिशेवल कर दिया सिंद इसलिए वो फॉज को लेकिए है सुवे में जो नेशन एक्शन प्लैन एक अनौंस किया गया था सिंद पोलीस की प्रफार्मस वज्टरीन है अगर आप देखें नेशन एक्शन प्लैन पे बिल्कुल और उसकी रीजन यहीं है कि पलीस तोटली पुलिटिसाइज़ है फिर पंजाब में आप देख रहें वहां पर भी पुलिटिसाइज़ है ने पंजाब में थोड़ी सी बेतरी थी लेकिन फुली कंट्रोल में है चीफ पिरिस्टर शेबाद शरीफ के जो वो चाहते हैं उसको वो पिक करते हैं पंजाब में अवराल उनों ने चीज़ों को अपने कंट्रोल में रखावा है और चोटे जिलों में MPA MNS की मर्जी के बगार बचारा DPO या SSH को कहां चलता है पंजाब में जिस तरह आप ने देखा होगा अराना सलावना का इस्यू हुआ था पिर आप ने देखा मार्डल टाउन जो किलिंग्स है ये वर्स एक्जेम्पल है प पैसले को आप पुलीस रिफॉर्म की तरफ पहला मस्बत कदम देखते हैं मैं यह समझता हूं कि बन्यादी तोर पर कानून में तबदीली की जरूरत है पुलीस हाडर जिसमें तीन साल का टिन्यूर मकरर है वो तो सिंध में लागू नहीं है बलके किसी भी सूबे में अपन इस अपनी लिमेंट में रहे जश्वाइ अपनी लिमनट में रहे और ऐज़ी आई जी को अंडर दिला काम करना है उसे पहलवानी शोह नहीं करना इंडर दा ना सियासी हुकूमत के अंडर काम करना मजबूरी ए ? ने देखें मारोक एक इंपोर्टन चीज है सिविलियन गवर्मिन्ट जो खोसा सा बात कर रहे थे बिल्कुल सही बात कर रहे थे ये भी सुपरमेसी है लाकी कि आप लाइन आडर जो है वो सुभू के पास है अठारमें तर्मीम के बाद सिंद गवर्मिन्ट जिसको चाहती है पुलीस के हैड बना सकती है लेकिन ये क्योंकि एक सियासी खेल है वफाक और सुभे का दर्मियान हर वो इश्यू जिस तरह नैप का था रूम्पेंट करॉप्शन है इस वक्त सिंद में लेकिन वो वफाक में भी चाह रहा है और सुभा भी चाह रहा है सिंद का कि वो अपन की कन्विक्शन नहीं हुए तो ये वर्स एक्जेंपल जरूर है आखरी एक मिनिट मैं दोनों से पूछना चाहूंगी कि आप इस मसले को आप आगे जातावा कहां पर देखना है ताहिए लंब खान साब क्योंकि ये तो चैलेंज कर देंगे उसको पीपल्स पार्टी वाले अच्छे अफसर को सिंधने जाहर है मरकज जब नाम देगा या एक्सेप्ट करेगा तो किसी अच्छे अफसर का ही नाम देगा ग्रेट 22 के भी जैसे बता रहे हैं कश्कोरी साब आफीसर यहां पड़े हैं जिने नहीं लगाया जाता उन आफीसर और असूली तो और मारस देखें मेरी नजर में पुलीस जो सिंध की है उसको आप डी पुलिटिसाइज करें वो रेंजर के कंधे पर चल रही है कब तक चलेगी जब तक रेंजर मौजूद रहेगी कराची में सिच्वेशन बेटर है जैसे ही आठ मेहीन बाद गौर्मिंट चेंज हो रही है अ एटी खाजे को स्टेप डाउन करना चाहिए ये मेरी नजर में ये क्योंके वफाक और सिंध का मसला है ये दरमयान में एक आड है तो जिसमें अब अदालत भी कुद पढ़ी है अदालत डिफिनिट्ली अब सुप्रीम कोर्ट इसको देखेगी लेकिन ये एक सियासी मसला है जैसी मसला है बहुत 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 शुक्रिया ताहिरा अलम खान साब शुक्रिया जायद गश्कोरी नाजरीं ये एक सियासी इशू है इस पर मेरे दोनों पैनलिस मुत्टविक है और इसको फिर क्या सियासी तर से हल करना चाहिए क्योंके कोर्ट का तो फैसला आ चुक है जिस पर अब इसको चैलेंज किया जाएगा पाकसान पीपल्स पार्टी की जाने से ताहम मसला सार ये है कि जो सुबाई लॉइन ओर्डर है वो इससे खराब नहीं होना चाहिए जिसके लिए तमाम स्टेकोल्डर्स को जल्द जल्द इस मौमले के हल की तरफ देखना चाहिए एक वकफा लेते हैं वकफा से जब वापस आएंगे बात करेंगे जी लौहॉर के हवाले से कि एक बड़ी अजीब और गरीब और हैरत अंगेज खबर आपके साथ शेयर करना चाहरे है कि सन्थ दोजार पचास में लौहॉर दुनिया का सबसे बड़ा मेगसिटी होगा लेकिर इस खबर को सुनकर पाकिस्तानियों की पॉलिसी मेकर्स की और माहिरीं की नींदे उड़ गई हैं आखिर क्यों एक वकफा मेरे साथ ही रही है नाज़ी नाज़ी आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि सन दो हजार पचास में दुनिया का सबसे बड़ा शहर कौन सा होगा जी हाँ दुनिया की लाज़िस्ट मेगा सिटी कोई और नहीं बलके लाहौर होगा ताज़त अरीन जो सेंसेस के अधादों शुमार आया हैं लोशनी में लाहौर की आबादी अलरडी 2 करोड से तजावस कर चुकी है और माहरीन ये कह रहे थे कि सन दो हजार पच्चिस में लाहौर जो है वो कोई 1.5 करोड की आबादी को चुएगा लेकिन सन 2017 में लहुर की अबादी दो करोड से तजावस कर गई है और अब माहरीन परिशान है और एक ऐसा सर्वे जो चंद साल कबल करवाया गया University of Toronto के एक study जो सामने आई थी जिसके तर दुनिया के उन शेरों की फैरिस्त बनाई गई जो 2050 तक आबादी के लाद से बड़े शेर यानि मेगा सिटी बन जाएंगे इन आदातों शुमार के मताबिक 2050 में नमबर वान पे मुंबई था और जो कराची है वो नमबर एट पे था और लाहौर का कई नमों निशान नहीं था लेकिन अब ये खबर सामने आ रही नाज़एं के सब्सें 2050 में दुनिया का सबसे बड़ा शेर यानि लाजिस्ट मेगा सिटी इन दा वरल्ल कोई और नहीं बलके हमारा लाहौर होगा अब ये खबर अच्छी है या बुरी समझ नहीं आरी पाकिस्तानी इस खबर के को सुनकर परिशान हो या खुश हो समझ नहीं आरी पॉलिसी मेकर्स के अलबता नींदे उड़ चुकी है इसकी क्या वज़ा है ये जरा हम जानेंगे मेरे साथ मौजुद है रसूल बक्ष रईस साब पाकिस्तानी प्लिटिकल साइंटिस और प्रफेसर अफ पॉलिटिकल साइंस लमजी नहीं इसके साथ साथ डॉक्टर वकार भी मेरे साथ मौजुद जी डिप्टे एग्जेकेटिव डिरेक्टर सिस्टेरिबल डिवल्पमेंट पॉलिस इंसीचूट आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं रसूल बक्ष रईस साब लहोर दुन्या का सबसे बड़ा शेहर बन जाएगा अगर आबादी उसकी इसी र लहोर में होना शुरू हुआ और फिर फैसलबाद, मुक्तान, पाकिस्तान का इस वक्त कोई शहर ऐसा नहीं है जहां पर कालूनिया, नए टाउन्स बनते जा रहे हैं और फैलते जा रहे हैं तो उन पर कोई पाबन पाबंदी नहीं है इसलिए कि कोई कानून मुल्क के अंद करती है कि ये इसलिए किस मक्सद के लिए है, ये क्या स्तनद के लिए है, ये क्या घर बनाने के लिए है, या ये मार्कित बनाने के लिए है, या ये जराद के लिए है, ये यहां पर कोई कानून मौजूद नहीं है, कि जहां सड़क बनती है, वहां मार्कित बनना शुरू ह होती है सारा देखें कि सरक के साथ-साथ माकिट भी चल रही है हाउसिंग कालूनी भी चल रही है और इस तरह से अबादी का फैलाओ बढ़ता चला जा रहा है दुन्या में ऐसा नहीं होता जब यह तो यह जाता है कि क्या यह सस्टेनिबल है यह नहीं है पानी कहां से आएगा द्रक्त वहां पे होंगे या नहीं है जितना कालूनिया अप इस वाम भाद में भी हमने देखी है उसके मालफात में लहों नहीं हैं वहां पे आप यह तेखिए कि पर पार्क नहीं है जंदन की प्लैनिंग आज सब साल जेर सु साल दुसाब साल ऐसी हुई कि साट फीशाद आई ग्रीन एरिया है, यह आई आए लहुर नहीं है यह ऐसा पुर्णान में है कि जहां भी आपकूओध आहिए आपको अमार्ते ही इमार्ते हैं घर ही घर कलूआए़ ही कलूआ़ नज़र आती है कहीं कहीं कोई दरक्त नज़र आ जाता है ये सिस्टेनेबर नहीं है माहौल के लिए और मैं नहीं समझता कि जो हमारे सियासादान है जिरोक्राइल हुकुरान तबके को देखे हम तो बिलकुर मज़ूर लोग हैं कि हुकुरान तबके ने पाकिस्तान की तामीर, तरकी, नुसुबा बंदी और ये लोग कैसे अबादियों में इकच्चे रहते हैं शेहरों के अंदर उसके बारे में ना सोचा है, ना फिकर है, ना बिल है तो बन्यादी तोर पर रसूल पक्षरी सब आपकी बातों से मैं ये अख़स कर पाई हूँ कि बेसिकली टैंशन की बात इस हद तक है कि अन प्लांट तरीके से ये शेहर जो है वो बढ़ रहा है इसी पर ज़रा मैं आप मेरे साथी रहिएगा, मैं लेना चाहूँ कि डोक्टर वकार को भी डोक्टर वकार आपके नजदी की अच्छी खबर है या बुरी खबर है कि दुनिया का सबसे बड़ा शहर टूथाउसन फिफ्टी के अंदर लहौर होगा देखे जी डोक्टर साथ ने बहुत अच्छी बात की कि ये स्टेटिस्टिक्स जो है वो बिलकुल भी किसी भी अंगल से सस्टेनिबल नहीं है ना एकनामिक ग्रोथ के अंगल से ना सोशल जस्टिस के अंगल से ना इन्वाइर्मेंट या फूड सेक्यूरिटी के अंगल से और ये इसलिए भी अच्छी खबर नहीं है क्योंकि इसके बैक्राउंड में ऐसी क्या वजूहात हैं कि लहौर इतना फैलता जा रहा है और स्टोर कास्ट है कि और फैलेगा बेसिक बजूहात आप देखें वो दोई हैं नमबर एक पंजाब गवर्मेंट जो है उसने मेजौरिटी स्पेंडिंग जो की इन्फरस्ट्रॉक्चर के ऊपर वो अनफॉचने की बाकी शेहरों की निस्बत लहौर में ज्यादा की बाकी शेहरों में बहुत ही अन एक्विल किसन की स्पेंडिंग है उन शेहरों को उतना नहीं मिला जितना लहौर को मिला है नैचरली जहां जिस शेहर को आप ज्यादा बजट देंगे ज्यादा इंटरस्ट्रॉक्चर देंगे हर किसन का जो आपका कम तिदखादार तबका है आपका वो तबका जिसके पास नौकरिय नहींगा वो उसी शेह की तरफ फ्रोंग करेंगे उनी शेहरों की तरफ वो आएंगे अब इशू यह है कि जब वो इन शेहरों की तरफ आते हैं तो पर पेरियर अर्बन एरिया और तो उसको उसको राइज जरी चाहिए जब आपकी जो आपकी ग्रोथ होती है एक सिटी स्पेसिक या एक अर्बन स्पेस के अंदर तो उसको राइज जरी चाहिए उसकी वज़ा से दूसरी अर्बन स्पेसिस जो है उनको राइज होना चाहिए तो यह स्टेटिस्टिक्स तो यह बता रही है कि हम नई सिटीज बिनाने में नाकाम रहे हैं और हमने अपने ट्रडिशनल सिटीज के अंदर ही जो है वो पैसों को अच्छा जाओंगी सर मतलब हम एक्सपेक्ट करें थे कि मुंबई लीड लेगा या चलो कराची ले लेता या पूरे दुन्या में इतने बड़े-बड़े मुल्कों के इतने बड़े-बड़े सर शहर है वाई लाहॉर इस वेरी सर्प्राइजिंग लाहॉर का जिग्राफिया है उसके जावी से देखेंग और उसके साथ साथ पूर अर्बनाइजिंग इलाका है जो जहलम से शुरू होता है और सहीवाल तक चला जाता है और फैसलबा तक चला जाता है तो जिस तरह शहरों की ग्रोथ हो रही है ये एक दूसरे के साथ मिल जाएंगे ये एक लिहाद से खुशकुन खबर है कि प्राशाजी और सियासी तब्दीलिया मुल्क के अंदर आएंगी और उसरे जो हमारी जमूरी स्यासत है नलाएजीय मुहिंदगी के हवाले से भी उसमें एक मस्बद स्यासी तालोकात हैं रिष्टे हैं जो मौरूसी स्यासत है बो दंदोर जाएगी और नए समाजी तारे कर एक पर दबाव होगा कि बेच्टर कर देगी तो इस अच्छी ख़बर पाकिस्तानियों के लिए बिल्कुल ठीक बहुत शक्रिया रसूल बख्ष रही सब अपना तद्जिया देने लिए बहुत शुक्रिया वक्तर वकार हम से बात करें के लिए नाज़िक उसके सासे तक यह भी है कि शेरों की अबादी बढ़ेगी, तो जिए शेर की अबादी जितनी जादा बढ़ेगी, एनएसी के अंदर उसका अतना हिस्सा होगा, तो शायद पजाब गवर्मन्न की स्ट्राइडिजी जो है, वो काम तो कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ अगर अनप्लांड अर्ब झाल, झाल, बढ़ेगोः चड़ी, खिल झाल, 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 झाल